नवस्कार आप जो रहाँचो लोकमान संसदनों शियालू सत्रा चाली रहुचे कितलाग बीलो पास सही रहाँचे ने एमाज एक महत्वनू बिल जेनी चर्चा क्यांक लोकसभा मां जो अमली ने गुरू मंत्री अमिच शाहे ना पर चर्चा करियाती ने बिलनू नामचे जम जमू काश्मीर नो जे मुद्दों चे बहुच सेंसिट्व मुद्दों भारत आजाद थायू त्यार्थी रहो छे परन्तु सदन मा जे जमू काश्मीर रिजर्वेशन संसदन बिल पर आजे जे चर्चा थाई और लोकसभा मां जे रजू थायू एमां कितलाग चर्चा ना पोताना अधिकारों मल छे आने जमू काश्मीर नी वाद करे तो भारत पाकिस्तान जे अरे अलग पड़या त्यार्थीच पहले थीच आ जमू काश्मीर ने लईने क्याक विवाद जोवा मले होतो आने खास्तों काश्मीर ने भारत मां राखवू के क्येम आ मुद्दे क्य शाथे तेमने करूक के प्रधान मंतरी मुदी एवा नेता छे के जिएओ घरी बने पच्छात लोकोंनों दर्ध जाने छे आ बिल सित्तेर वर्षती एवा लोकों माटे छे के जैंने क्याख नियाईनी जरूर हती जिएओ क्याक पोता ना हक माटे लडी रहा हाता एमना माटेनू आ बिल जे कानके 46,631,1,7,967 लोको जम्मु कश्मीर माथी स्थाला अंतर करिवोतू अने मतबेंक नों विचार करयावीना शरुवाथीच क्या केमनू केहुछे कातंक वादनों सामनों करवो जुए आपने करीशक्या नहोता अन्याय अप्मान नयाओगणना जेनी थाई छे आ बिल थी एमने नियायमर्शे वमिच्छाये कईू साथेज एक वाद एमना केहुँगे पियो के केम थाईू तो एमनू केहुँछे के नहरू नी बोलने काराणे पियो के भारतना हत्माती गईुछे आने कोई ये आ विस्थापित लोकों नी कारजी आजसू दी लिदी न थी आने जो कदाच वाट बेंक नों विचार न करे ह तो काश्मीरी पंडितों ने घाटी न छोडवी पड़त पर हवे क्या का बिल थी नियाय मर्शे के केम आ सवाल पान मली रहो छे आवनारा समय मा बिल नी असर जमू काश्मीर मा कितली जोवा मर्शे आने जमू काश्मीर आरक्षर ने अनामत बिल मुद्धे चर्चा करवी मारी साथे जोड़ा चे गुदरात प्रदेस कॉंग्रस ना वाइस प्रेशिडन्ट असोग पंजियाबी मारी साथे जमू काश्मीर आपका भी स्वागत चे आपनू खास जे काश्मीर ने भारत मारा आखवामा पलती चे जे के वाइचे के नेरू नो हाथ हतो अने काश्मीर भारत ना आतमा थी जे पियो के गईू नेरू के विनी ते जवाबदार आने बिजू के वारम बार नेरू ने याद करवा अथवा भुद्काल ने याद करवा कितन प्रदार वल्लबभई पटेल चाहेबे, काश्मीर ना मुद्धे वाद करी तेरी नहरुजे, कईू के हुँ, काश्मीर ना मुद्धाने सौल करीश, आने आ मुद्धे मारी जवाबदरी रेशे. अने इतला माटे काश्मीर ना जे पियो के नो भार काश्मीर तो आपनो अतूँच परंतु त्याना राजा एमने पहला ना पाड़ी दी पर पसी एमने लाग्यू के ना सर्दार वल्लबई पटेल साहिन नी वाद बरोबर छे क्याक ने क्याक नहरू जी नी साथे अमना ताल मिलना कारणे पर छेले अमने ख्याल पड़ियो के बारत साथे रहूँचे त्या सुधी पाकिस्तान नी जे सैन्नी अतू अथवा त्याना जे मुझाई दीनों वगेर आत एफ पियो के सुधी पहुचया नहरू जी ये कईयो के हूँ आने सौल करी से सर्दार वल्लबई पटेल यहमां कसु करी सके अम नौता वरना सर्दार जी सर्दार वल्लबई पटेल छेले छेले लसकर ने मोकली यहमना थी उपरवट जईने आपनों त्यारे काश्मीर जे बच्ची जे बच्चावी लिंदू अनर्पी योके आपना अथमाधी गईवे नहरुजी ने बूल नहरुजी ए पोताने काश्मीर मां करी शकीस एउ करी ने कसुप कर्यू ने अबनी बूल छे आजे बारतिये जन्ता पार्टी ओगरिसो एसी थी ने जन्रिसंग वर्षो थी श्यामाँ प्रसाद मुखर जीना नित्रुतों मां काश्मीर भारत नूँ अभिन अंग छे एना मांने अमने सहीरी पड़ गोरी ए वात ने मुर्थी बंद करवा मांटे जम्बू काश्मीर उनर गठन मील जे आवियो छे एमाँ 24 सिटो पाक ओप्युकाक ओप्युपाइड काश्मीर मां आपने मुकी रहा ची है अतारे पियो की मांथी पड़ावा जावियो छे कि अमने भारत साथे रहे हुँची ताके मूर्थ ए आपड़ाज लोको छे अने इतला मांटे जम्बू का ए प्रतिशाद आपी ने अवे तुका जे भविश्य मां लोकतांत्रिक पद्धती थी तियो के मां पण जम्बू अने काश्मीर नो सडंग भाग तही जाए एरिते प्रशाशन पण भारत नों आवे यहुँँ आज़न करवा तरब जेए काश्मीर में चल्ला 10 वर्शिव भारतियों जन्तापाटी सरकार गेंद्र मां आछिए आपने बात करता है आतंगवाद ने नाथी शू आतंगवाद ने खतम करी नाथी शू पन तमेचूओ के जे आपना साइनिकों के अधिकारियों नो जे सिलसिलो छे शहीद थवानों त प्रोक्षी वर्ना अधरे बरफ आवे चे त्यारे आतंक वाद यो त्यारे गूसे चे अने लसकर आपड़ो इटलू सत्तर कोई छे परंतु गणिवार अमुक परिस्तितीनी अंदर व्यक्तिगत रिते आतंक वाद प्रोक्षी वर्ना आपड़ो त्यारे आमातो पाची पकिस्ताननीक मिल्टरी पकिस्ताननो उसासन प्रशासन एनन सपोर्ट करे छे एले छुटमूट गटेनाओ बनी रही चे बाकी आजे आतंक वाद वाद यो त्यां सफायों चेह आजे त्या थीएटरों चालू चे आजे धार्मिक वेडावणा थाई चे आजे कश्मिर नी अंदर अजारों टूरिस्ट एनि टूरिस्टी संख्याटली बदी वधी गई चे के आपने आम लागे के हवे काश्मिर जेचे सेफ थाई जू चे टेरिरिस्ट एक्टिविटी समगर वर्ल्ड मा चे अने यहना दूस समगर दूनिया भुगवी रहूं छे आपने एक बॉर्डरों पर पन आजनी तारिके टेरिस्ट एक्टिविटी चालू छे एक खत्रवानों प्रयाज ए बाटेश्मिर बिल्कुल बिल्कुल आश्योक पर जम्मो काश्मिर आरक्षान अनामत बील लोक सबामा रजू थायू सित्टेर वर्षती जे वह अपनी अता अथवा जैमने अन्याय थायो छे जमनी उपेक्षा ठゃई छे जेमने कैक न्यायोरी जरूर हती जिस्टेर गुहन न छाखती 53 वर्षमा Dr. कंश्मीर अनामत नने अरक्षवर नो के विधान सार्भा माशिनलुय मॉपत्म छे। 107 बैठक थे विधान सार्भा मायाla का्श्मीर अवावफिया यहां साथ नभी का। यहां करी पंडितों मात तो जोगवाई कि छे यहां उप Сवान सोhu सवाल एचे के कश्मरी पंडीतों थी मांडी ने समगर कश्मीर अत्यारे अन्याई ना बोझा हेठर रडी रहो छे कश्मीर बाबत मां 377 मी कलम जारे हटावा मां आवी ये समय उपर लोगसभाने राज्य समाव मां बनने सदनों नी अंदर तमाम राज की अपक्षोए 377 मी कल हटावानों समर्थन करे लो एन वोट आपे लो 370 मी कलम हटावानों विरोध कोई पर राज की अपक्षी लोगसभाब मां एमाग करें नो थो पर बारती जनता पाटी पोतानी खुराक मांटे पोतानी ऑक्सिजन मांटे पोती जीवा मांटे जिन्दगी भर जवारलाल नेह ने सामें बोलता आगया छे कारण के इनी सामें बोले तो जे पोता ने साचो साबित करी शके कश्मीर नो जे मुद्धो छे ए मुद्धा मापर भाजब सतक केट लाग वर्षु दी भ्रामा प्रचार करकी आवी छे श्यामा परसाद मुखर जी पंडी जवारलान नेहरूनी केबिनेट मिनिस्ट्री मा हता हरि सिंग खार सिंग सिंग कश्मीर ना राजा हता अने भारत और पाकिस्टान विभाजन थे हूँ तै ष्मीर ने क्या लई जोँ कारन्थर जारे कश्मीर मान नेवुद का प्रजात यानी मुस्लिम शत Muslims involvement हा इति कि धरम आधारित विभाजन आपने पोताना जेटला भी सलाकार हो ता अमने पुछो करूं मारे जवुचे भारत मा विलाय लेवा नी सत्ता तो इमने पास से हती ऐसे में उपर करनके नहीं टका एंसी पिट्यासी नहीं टका मुस्लिम होते हैं था तरह एमना सलाक और एम की दू कि जो भारत सरकार तरफ थी भारत ना बंधानर मा काईदा की एक कोई आपने गारंटी आपा मावे के कश्मीर नो इस्वेशनल राजियों दर्जु आपा मावे कश्मीर नी कश्मीर ती जीव राख़ारी ले अनने काईदा की रूप पाओ अश्वेशनल राख़े चकान की चश्मीर नो जो आपने सलामत राखुए तो भारत ये आपने बारत में विले कर्वह जो यह बहुतं मुट अुध्यों तो अच्छा स्विकारी लिदूने नहरु जी आब आब स्विकारी लिदी रहें अश्योग जी तमें समदों नहरु जी नहीं समगर कैबिनेट जे माँ पोते समा प्रसाद मुखर जी अश्वीन बहीं करी है कि नहरु जी अते हम गई दो के कश्मित मुद्व मारी पर छोड़ी द अब आज 370 मी कलम जाने दाखल था ही ना भई शामा प्रसाद मुखर जी नो टेक हो तो तो हम एतियास मा जाओ खोटू हो तो राज करन छोड़ी देश औने सर्दार सहेब एम की देलू कश्मीर ना बुबा मा के कश्मीर पाकिस्तान मा जोद कि दो जाए जहाए जहाए करी रहा तो कश्मीर ना बुदामा सर्दार सहे पढ़ाद ना जोए जएस सामड़ा तमें अवे तमें सांब्लो तमें बोलने महरबानी नंहें वाद करवा दो करें लोको समक्ष मुको छो एस में उपर कभीनित नखी करी शकीन होती कि शू करू जो यह कारण के क्या मांगनी है भी हती कि श्वेशल राद नो दर्जो वड़ा परदान के हो मावे अलग बजट करो मावे बे जंडा एक जंडा युए नो मा एक जंडो कश्मीर नो अलग ज में सुधी पोहती किया एले हरी सिंग दोड़ता हो त्यां दिली में आया दिली में को कि एक देश हो एने बे जंडा बे बंधारान बे बड़ा पतान आयोग्यात आता समसामडों ना एस तमने कौछों यह तमने जानता ना थी एज भुलावान कोशिश करें चे आज 370 नी क तो कश्मीर आपड़े साथे आजे ना होते समझी लेवानी जरूर छे इना कारने कश्मीर भारत में बिले तो अने बे जंडाओ अने बे जंडाओ अने इनी साथे साथे अलग प्रकार नू वड़ा प्रदान के हमावे ए 370 मी कलम मा हुआ था पंडी जवारला नेरू एने स श्वत्रों तो शर्मा आखी वात आवे जेक वही 300 सित्यर नी कलम जे अती एकले भारत मा विलीन थे उक कश्मीर नू त्याक वात आवे जेक सर्दार वल्लब भाई पटे लेम को तमय रजवाडा संबाळों काश्मीर ना मुद्दो मारी पर छोड़ दो आवी वात जवाल जिया करिया थी खरेकर आज ये मुद्दो पीयों के जे उबू थाविन एमाजे आमीच आपना आजे जारे बील रजु करूँ तयारे कायो के एमा जे हाथ चे पीयों के भरा आत्मा दी कर दो नहीं बूल आती जिलिब भाई मैं एक चीज यहां ये कहूंगा कि जमू कस्मी को लेकर के जो एतियाशिक तत्थे अश्विन भाई ने और अश्वक पंजाबी जी ने रखे हैं काफी कुछ हद तक वह सही है और एतियाशिक दस्तावेजों में उल्लेख है उनका बराबर लेकिन अब हम जो चर्चा आज जो कर रहे हैं मुख्य रूप से वह यह है कि जम वर्तमान की जो इस्तिती है कि दारह 370 वहां से अटाए जाने के बाद वहां पे क्या परिस्तिती है किस तरीके से वहां के लोगतंत्र का पुनरिस्ता अपना होगी यह अलग बहस है लेकिन अगर हम एतियाशिक तत्यों की बात करें तो यह बात सही है कि जमो कश्मीर का जो मुद्दा था भारत में विले करने का वो एक सीधा सीधा नहीं था उसमें काफी कुछ पेची दिया थी और दरसल सरदार पटेल तो चाते थे कि मुस्लिम बहुल है इसलिए यह हमेशा भारत के लिए सरदर्द रहेगा तो नेरू जी ने कहा कि ठीक है आ आप 564 जो रजवाड़ें उनका विले कीजिए जमो कश्मीर का मैं देखता हूं क्योंकि नेरू जी को जमो कश्मीर चे विशेंच लगाव था और उनका वो ग्रह प्रदेश था इन तथ्यों के बाद जब पाकिस्तानी कबाईलियों का हमला हुआ तब हरी सिंग जी ने दि जो लोग थे पिमो के अधिकारी उन्होंने ये बात नेरू जी तक पहुचाई तो उन्हों का वह जब तक आप हमारा इस्सा नहीं बनते हैं तब तक हम आपको ऐसे कोई मदद दे नहीं सकते हैं मजबूरी वस हरी सिंग जी तैयार हो गए थे और उन्होंने बारत में विले की बात भी तयार कर ली थी लेकिन दोनों की अपनी अपनी सरत थे ती उदर हरी सिंग जी अपनी सरत रहा है इदर बारा सरकार की अपनी सर्ति Economic बें दिया चालिए उस पर संसद्ष में पूरी बहस हुई थी हम सरदाय में पंडित नेरु उन्होंने एक और यह भी कही थी कि हम आज हम जमो कश्मीर को एक विशेश राज्य का दर्जा दे रहे हैं लेकिन समय के साथ यह दर्जा और यह जो विशेश मैं तुझ दिया जा रहा है यह खतम हो जाएगा अपने आप हाला कि वह खतम हुआ नहीं और अभी जब अब केंदर में सता में जब एंडिये आया तो उन्होंने दारह 370 को कर दिया 35 को कर दिया तो निश्ची तोर पे वहां पे लोगन आउडर का इश्यू आने वाला था लेकिन अब जो विपक्सिदल मांग कर रहे हैं वही वापस क्यो होने चाहिए चाहिए चुना हो विदान सभा चुना हो लेकिन आज जो संसत में बात कई गई है यह एक एतियासिक बात है और यह बात जमू कश्मीर के लिए उसके साथ-साथ भारत की एकता और अखंड़ता के लिए भी बहुत महत हु रखती है क्या लगता है कि कई सालों से अगर जमू कश्मीर की बात तेरे तो ऑनस्टेबल जो स्टेट रहा है इस बिल के जरीए स्टेबल बनेगा यह स्टेट क्या शांती सपेगी क्या कितना बदलावाएगा तेजिए साम्ती और रोड का जो इश्व है वह पुलिस और प्रसाशन के अलावा वहां की इस्थान यह जो नाग्री है उस पे भी उस पर ज्सेदाद है कि वह कैसी है कि को कॉप्रेट मिन करें करती और रखने कि नहीं पड़ती आधि कश्मीरी पंडितों का है कश्मीर को पंडितों को वापस बसाना चाहिए वहां नहीं बिल्कुल यह तो ही बात लेकिन अब दिक्कत यह है कि जब एक कम्यूनिटी लगबग पचास-चाथ साल से वहां से डिस्प्लेश हो गई अब उसको आप एक प्राकृतिक प्रोसेस के तह दिली में रह रही है दूसरे महाराष्ट में तो उनका सामाजिक आर्थिक और संच्रितिक जो वहां पे लगा और यह तो एक दम आप प्राकृतिक रूप से तो उसको नहीं कर सकते लेकिन हाँ यह चीज है कि वहां पर उनको आप रिजरोशन दे कर कि कॉन सा रिजरोशन य चरो हश्विन बई उनको आपनी पासे हश्विन बई पासे सवा लेजे के 300 सित्यनी कलम हटी के यह 15 सेपन लटावी आतंक वाद बंध हो सांती स्तपाई एक वाद यह चे नहीं तब में जे पुना वसन नी आपने जे वाद करे काश्मेरी पंडितो नहीं आ मात्र वातो था जमीनी कारेवाई कोई नती दै शुँ आब इल्थी लागतु नधी एक प्राक्रुतिक रिते एक पाभासुबो करवामा आवेचे के काश्मेरी पंडितो नुँ पुना वसन थाशे फरी पाठाईया यहां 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 नियाय मर्चे यहां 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 मान सनमान दूरोदोशा करीजिए अमुन ने पुने करें यह कोई दानन नहीं पंडीतों ने त्यां परिशिति मां उप्राइस ने मितरों अवे जारे भाजब भाजबी सब्सक्राइब करें तो लोईनी नदियों वेशे एक टिफू लोग आवे अवे जारे पियो के बारतिये जंद्या पाटी नेता लेवानी कौसिस करें चे तो एमात में कोने रुखियों छे लोग ताथ कली हमारों टेको छे संपूर टेको छे सब्सक्राइब करें तो लोग तांत्रिक पद्धत इती त्या सरकार ने रचना करी सांती बहाल करावा पागे चे लोगों ने पुखियों जरा जारे विश्युनाद परताब सिंग्नी सरकार दिल्ली महती वीपी शिंऺ वड़ा पड़्दा नता ये समय उपर कश्मिरी पंडितों उपर क्याना लोकल मुस्लिमें अमलो करता था ये अने त्या थी बागवो पड़िऊ है जटा जटा प्यारे वीपी सिंगनी सरकार ने टेको बार्ती स्भावारत्य जनता पार्टी नो तो बाहरता बाताय पंधीनाचे प्रताय पार्थी सिंगार्दी टेको पाचो कहँद्ध, कहां रफारे जनतानाच्ण л पत्रफद्ध कश्मी जनताच पार्टी सामें बाहरे لचातों कि एव दिनारोपार्थीस बाहरता सुटा अने भारत नों हिस्सों छे 1993 मा लोगसभा मा राजेशभा मा कॉंग्रेस से आ ठराव पास करीने बहुमती साथे नर्शी मारा वड़ा पता नता त्यारे आप ठराव पास करीशे तमारी आवाद साथे सम्मत तो लोगसभा मा सेनी बहेस करो छो सहयोग करो ने रचना तमाब सहयोग नी अपिक्षा चे बड़ा बड़ा नर्दरभाई मोधिय करो आशोग भाई आप इलमा तमारो सहयोग करो ये मोठानी बाद करो चो तमे आशोग भाई आशोग भाई सहयोग करो आप इलमा तमारो पॉजिटिव रहेगा आने वाले समय में क्या इनको मान सन्मान अधिकार मिलेगा कितना बरोसा इस विल पर किया जाए वहां की रागनितिक परिस्थिति देखके और हाल के हलाद देखके पंडितों को वावनस्तोला कश्मीर में हैं जी सत्रुद जी एक तो जम्मू है एक कश्मीर है तीसरा पीयोके है पहले ही तीन वर्गों में बटा हुआ है एक दूसरी चीज वहां की जो सामाजिक और जोग्राफिक जो डाइवर्सिटी है उसको भी हमको समझना पड़ेगा के हिंदू और मुस्लिम हैं दूसरा जिस तरीके का वहां का वेदर है इन सब चीजों को देखने के बावजूद अगर हम लोग यह बात करते हैं कि किस तरीके से उनको बसाय जाई तो वह एक नैचुरल प्रोसेस ही होगा उसके लिए और उसके लिए बाकाइदा उनको कानूनी और दूसरी सुरक्षा भी प्रदान करनी पड़ेगी और यह के लिए सीटों का एलान किया है तो यह बारत की दमक को बताता है अच्छा इसका स्रें को जाता है जो अशोग जी बोले है पियो के भारत का अभिन्द अंग है यह जो कॉंग्रेस ने भी पहले सदन में बताया था देखे प्रपोजल और एक्शन नर्षी वाराओ ने समय प प्रपोजल बताओ यह एक्षा विए अगर इस वाइंड के रिखे रहे हैं और वहां का सिटों का अलोकेशन ओगिया है वह वाहारा बारत का अभिन्न अंग है यह बात कांग्रेस भी कहती आ यह लेकिन अब सरकार जो कदम उठाने आप अब हो सकता है तो कश्वीर और जम्मो के साथ प्योके में भी चुना होंगे कुन करेगा इसको यह प्रियास पहले करना चाहिए था चलो बिल्कुल बिल्कुल मरियादा चे अश्विन भाइन वाद पही दीछ है कि अश्विन भाई नुमारे चैलेंग्स है हुँ हमारों टेको छे पीयो को लो हमला को लो पीयो को पालो हमला क्यारेंग्स करना चाहिए ओके कॉंग्रेस पर क्या काक्षेप प्रवाम आवचे तो पादन तू 300 सित्तेर नीचे कलम हती एने लेनेज क्याक पीयो के जे चे भारत मा बढ़िऊ शे वी बाद चे पन 300 सित्ते नीचे कलम हतावा मा तमाम राज्योंनों समर्थन होतू एकली भारतिय जंदा पाठी के सरकार नों समर्थन होतू अमे पन साथे हता अने शत्रुद शर्मा ये सरस्वात करी के 300 सित्तेर अटया पच्छी शान्ती स्थपाई चे के कें के स्थपाँ शे कें एक आखो एक चर्चा नों अलग वीशए चे और शत्रुद ना जीए कई के पातरी से दूर करी 300 सित्तेर दूर करी लोग तंत्र नी स्थापना तियां पन थाये एकलीट जरूरी छे चूटनी थाये एकलीट जरूरी छे पड़ मात्र सरकार के विपक्षोर नो सरकार नहीं त्यानी स्थानिक जनता पन जो शांती इचती अशे तो जम्मु कश्मीर मा शांती थशे अने शत्रूर नाजी ये कई उना एक सारी शरूर आच्छे आवनारा दिवसों मां कदाच आ जम्मु कश्मीर पन भारत में एक अभी नंग बने पीयोके पन भारत मां भड़े एवी एक शरूर आ थायी छे अने एमा तमामनों सहकार पन इतलो जरूरी छे समयनी पाबंदीने काराणे चर्चानों सहपण करिये चे अशोक पंजाबी अश्मिन बैंकर न शत्रूर न शर्मा प्रोने उपसित्रे आख खुप खुप आबा थेंक्यू वेरे मच जम्मो काश्मिर आरक्षन नामत बील जे लोग सभामा रजू थायू एनी एस्तरो केटली आने भुदकाल शू ओतो एनी चर्चा फरी मनिशू एक नवी चर्चा साथे जोता रहगुद्रात न्यूज नमस्कार झाल